कैप्टन सौरप कालिया के साथ अंतराश्ट्रे संधी के मुताबिक बरताफ नहीं किया था सोला साल बाद NDA सरकार ने संसद में कहा है कि अंतराश्ट्रे अदालत में कैप्टन सौरप कालिया पर हुए पाकिस्तानी अत्याचार के खिलाफ अपील करना संभव नहीं है कालिया के पिता NK कालिया ने सुप्रीम कोट से इसकी मांग की थी पिछले साल यूपिय सरकार ने भी इससे इनकार कर दिया था कहा था कि ये ध्यान में रखना होगा कि पाकिस्तान हमारा पडोसी देश है इस मामले में सुप्रीम कोट ने मोधी सरकार से 25 अगस्त तक हलफ नामा मांगा है दरसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो क्लिप मिली जिसमें पाकिस्तानी सेना का एक जवान गुले खानदान फक्र से ये बात कह रहा है कि कैसे सौरब कालिया को यातनाय दी गई पाकिस्तान ने कभी भी सौरब को यातना देने की बात मानी नहीं अब उसी वीडियो क्लिप को पाकिस्तान को सबूत बताकर कारवाई की मांग एनके कालिया जो सौरब कालिया के पिता हैं वो कर रहे हैं मत्या जतनी भी आज निस्क मत्या पार्टिया हैं उनसे मेरा मन जो है धरगया हुआ है तो इसलिए हमने सुप्रीम कोर्ट में ये केस को ढाला सा और ये पूरान मत्या आशा है कि इनकी सुप्रीम कोर्ट इस इस इशू को अच्छे त्रीके से मत्या सुनेगा और जो है आगे उची कालवाई के लिए दारसल कार्ट को नदेश देए और अब आपको दिखाते हैं वो क्लिप जिसमें सौरब कालिया को मारने वाले पाकिस्तान जबान गुले खांदान क्या कह रहा है कार्गल के अगले हीरो से आपकी मुलाकात करवाता हूं इस तकबाल कीजिए नाएक गुले खांदान कार्गल में आप मौजूद थे खूब लड़े हिम्मत जमा मर्दी शुजात बहादुरी से क्या तजर्बा रहा तजर्बा मेरा बहुत अशरा भरहल इस तजर्बे के बताने की अभी आपके सामने दो मसाले कैप्टन रमेल साहिब और होलदार फरोजगान तो चांद एक दो मसाले और भी में पेश कर देता हूँ वैसे तो यह ढ़ाई तीन महीने की बहुत मसाले हैं हमारे सामने दुश्मन का एक अटेक हमारे उपर तेरा में क्यों आया उनके छे बंदों ने अडवास किया जो रेकी पट्रॉल था वो यह चाहते थे कि जिस पॉस्ट के उपर मैं था वो उस पॉस्ट के उपर कब्जा करना चाहते थे क्योंकि वो सबसे बड़ी उंची पॉस्ट थी और उस पॉस्ट पर कब्जा करके वो शहराई ले जो है उसको हमसे महफूज कराना चाहते थे मगर अला का करना यू हुआ कि उनके च्छे बंदों ने लेफटिनेंट कालिया के साथ रेकी के लिए हमारी तरफ एडवास किया मगर हुआ यह कि वो एडवास थो हमारे उपर कर रहे थे लेकर वो शिकार करने के लिए आये थे और खुद शिकार होगे हुआ ऐसे कि हमने जब उनकी इतला कैपिटन अली अस्तर साथ को दी तो उन्हें कहा कि कोई बात नहीं है उन्हें नजदीग थोड़ा आने दीजिए क्योंके वो आर्ड रेड़ी लाइन अफ कंट्रोल तो करास कर चुके थे और वो हमारी पॉस्ट के उपर कब्जा करना चाहते थे मगर जब वो करीब आए हम उने कैदी बनाना चाहते थे लेकर वो थोड़ा हमारे रेंज से दूर वो हमसे बागने की कोईश कर रहे थे हमने उनके उपर फाइर गरा दिया मैं सिर्फ इंटनेशनल मीडिया को ये बताना चाहता हूं कि ये जो कुछ भी हो रहा था ये लाइन आफ कंट्रोल के अंदर यानी हमारे लाइन आफ कंट्रोल के अंदर हो रहा थे विलकुल उनको ये उनका एक जो है एफनसियो टास्क या एगरेस्यो प्लान में कह सकता कि ये एक जहराना मनसूबा बन जुका था पहले से मगर उन्हें मूँ की खानी पड़ी इसी तरह हमने उन्हें आवाजें भी मारी कि भाई अपनी ये छे लाशें वापस ले जाएं लेकून उन्हें उनके अंदर इतना हुसला और इतनी जुरुत नहीं थी कि वो आकर अपनी लाशें वापस ला जाते फिर हमने उन लाशें को जैसा कि रोज रोशन की तरह यहां है कि हमने एक दस्तूर के मताबक लेटिनेट कालिया के साथ जो पाँच लाशें थी उनको वापस कर दिया इसी तरह उनकी एद जाराना कारवाई का तो मिसाले में और पेश कर देता हूँ 18 मेई को उन्होंने दोबारा टेक लाया जिसमें तदाद में वो काफी थे और हमारी तदाद उनके मकाबले में बाइस थी काफी मीन्स काफी से मराद यह है कि वो 200 से जायत थे इससे कम नहीं थे गालबन वो 300 या मतलब ये क्या रेशो है कि जब भी उनकी तरफ से हमला हुआ जितने भी हमारे साथियों ना आके बताया साथ सो छे सो आट सो चार सो और इधर बाईस सतरा चाउदा पंदरा नौ ग्यारा यानि देशत का ये आलम है कि 12 या 14 लोगों को काबू करने के लिए 600 आदमी जाते हैं ये जंग की कौन सी स्ट्रेटेजी है जी ये तो बिल्कुल जहराना कारवाई है इसलिए मैं आप से ये आपके सामने में ये वजायत से बताना चाहता हूँ कि हमारे 22 जवान थे और वो कम इसका हम 300 या उससे भी अबाओ थे जब वो हमारे उपर टेक लेकर आए तो उनको भी मूँ की खानी पड़ी उसकी मिसाल में यू जा देता हूँ कि उनकी एक गन है उसका नाम जो है हम्तिये वो हमारी LMG की तरह है लेकर LMG में बुल्ट जाता है उसमें जो है ये रेडियो सिट भी हमारे आख में आई और बलके उनके लिए वाज़ सुबूत में ये बतादू उनकी बादिली का कि उनकी जो HMT गन थी वो हमारा हवालदार सनोबर जो है तकरीबं तेड़ महीने तक उनके लिए इस्तमाल करता रहा है अगर वो गन आपके पास महफूज है तो उसे संभाल के रखिएगा वो याद दिलाता रहेगा हमारे जवानों की शुजात के कारणाम आप कियामत का बहुत बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया ये पाकिस्तान का बो जवान था जिसने कबूल नामा थाई उसका सौरब कालिया को किस तरह से मारा गया था उस वक्त क्या हुआ था ये सब कबूल करता हुआ वो इस वीडियो पर नज़र आया लेकिन अब सरकार ये कह रही है पिछली सरकार की तरह ही कि अंतराश्ट्रे अदालत में इस मामले को नहीं ले जाया जा सकता संसद में सांसद राजीव चंद्रशेखर ने सरकार से सवाल पूछा था राजीव ने अंतराश्ट्रे अदालत में अपील भी की है लेकिन सरकारों का रवया उदासीन है इसलिए कुछ हो नहीं रहा जो क्वेस्टिन हमने पूछा है वो इंटरनाशनल कोट अफ जस्टिस के तहत पूछा है और मुझे लगता है गवर्मन का एक उपीजिन होगा या लीगल उपीजिन होगा कि इंटरनाशनल कोट अफ जस्टिस में नॉट बी राइट फोरूम मैं लॉयर नहीं हूँ, मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ मुझे तो लगता है कि ये मुद्दे को परसू करना जरूरी है लेटन कालिया के तहट और फूचर जेनरेशन अफ सोलजर्स और सिटिसन्स फॉर दिम तो ये परसू करना गवर्मन का एक ड्यूटी बनता है मुझे लगता है गवर्मन कुछ करेगा आप थी लड़ा जारी गाए है याप मिस्टर कालिया तो अनको सपोर्ट करूंगा मिस्टर कालिया और उनके फैमिली को सपोर्ट तब तक करूंगा जब तक जस्स नहीं मिले खेराबी इस मामले में सौरब कालिया के पिता सुप्रीम कोच गए हैं और सुप्रीम कोच ने सरकार से हलफ नामा देने को कहा है